शहर की ताजा खबरे देखने के लिए इन बीसे न्यूस को यूटूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकान दबाना ना भुलें हिंगनगाट शहर के तहसिलवाड में रहने वाले पंधा वर्षिय, चिराग भरने का शव नानगाव शिवार में वेना नदी के पात्र में मिलने से शहर में खलबली मची है गुरू तक चिराग बारा तारी की दोपर को मोटर साइकल पर घर से निकला था रात आट बजे चिराग के पिता सुर्यकान भर ने अपनी सोने और चांदी की दुकान बन करके घर आए उनकी पत्नी ने उन्हें बताया कि चिराग घर पर नहीं है इस बीच बच्चे के दोस्त का फोन भी आया था वह अपने दोस्त से दोपर के डेड़ बजे पांसो रुपे मांगने के बाद चला उस रात बारा बजे तक रहा देखने के बाद भी वो घर नहीं लोटा तब सुबह रिष्टेदार और मित्रों की और फोन द्वारा जानकारी ली गई लेकिन किसी तरह का पता नहीं चलने पर बारा जून को पुलीस में शिकायद दर्श की गई मृतक चिराक को दो भाई है मृतक न्यांदिप स्कूल में दस्वी कप्षा में पढ़ता था नाबालिक लड़के का शव सोमवार को नानगाव शिवार में बेना नदी के पात्र में विला तब घरवाले व्यतित हुए और हमारे लड़के का घात पात हुआ है इस प्रकार की शंका व्यक्त की गई है पुलीस ने आत्मत्या करने की जानकारी दी है इन बीसन नियूस के लिए हिंगन घार से रवी एनोरकर की रिपोर्ट